Hey everyone, so this side Mahendra Singh and you are watching Unacademy NEET YouTube channel बच्चों। और ये प्यारा सा ब्यूटीफुल सा खूबसूरत सा चैनल है, डेडिकेटेड चैनल है आप लोगों की प्रिपरेशन के लिए। सो neet 2021 की तैयारियां हमारी ज़ोरों शोरों से चल रही है वाया मंथन, ठीक है। So I hope you people are doing really great. और आपका कल सेकेंड मॉक टेस्ट होने वाला है बच्चों, जो हम चला रहे हैं मंथन के बैनर पे, right, all India test series. तो कल 3 टू 6 पी एम उसका सेकेंड एग्ज़ाम होने वाला है, तो आप सभी लोगों को उसके लिए तैयार रहना है, ठीक है। बेहतर परफॉर्म करना है, काफ़ी स्ट्रेंथन तरीके से आप लोग जो है अपीयर करेंगे एग्ज़ाम में, I believe that. और एक और चीज़ मैं बता देना चाहता हूँ बच्चों कि दो दिनों से मेरे लेक्चर नहीं हुए, तो I was reading the comments और मुझे मेरी वाइफ ने बताया कि बच्चे बोल रहे हैं कि शायद अब आप मंथन में नहीं पढ़ाएंगे, या भैया आप मंथन की क्लासेस क्यों नहीं ले रहे हैं, या फिर आप रिकॉर्डेड कंटेंट क्यों डाल रहे हैं, लाइव क्यों नहीं आ रहे। और इसमें कुछ बच्चे जो मतलब जिसको कहते हैं ना कि यार बिल्कुल ही बिना सर पैर वाली बातें करते हैं कि आप लाइव क्यों नहीं आ रहे हो, आप रिकॉर्डेड क्यों डाल रहे हो, डर लगता है क्या वाली बातें, so and so doesn't matter बच्चों, राइट। मैं रिकॉर्डेड इसलिए ले रहा था because uh, मैं तीन दिन के लिए कहीं बाहर गया हुआ था, Monday, Tuesday, Wednesday, and Wednesday को ही लेट नाइट मेरी फ़्लाइट थी। uh, मुझे बैंगलोर आना पड़ा बच्चों, ठीक है, एक ऑफिशियल इमरजेंसी के, एक ऑफिशियल मीटिंग के चलते, ठीक है। सो ऑफिशियल मीटिंग है और मैं ट्रैवल में हूँ, अभी भी मैं होटल में हूँ, लेकिन मैं रिकॉर्ड कर रहा हूँ आप लोगों के लिए। uh, और yes, I am thinking that कि यार सब कुछ uh, हो जाए बट पढ़ाई नहीं रुकनी चाहिए। And I am really sorry for the Wednesday and Thursday बच्चों। I I suppose to recording for those days also, लेकिन जब मैं जहाँ कहीं भी मैं था वहाँ पर इतना शोर शराबा था या वहाँ पर फैसिलिटीज़ अवेलेबल नहीं थी, तो I couldn't record. But anyways, ठीक है, मंथन की ये सीरीज़ है बच्चों, कंटिन्यू रहेगी, कंप्लीट सिलेबस होगा, इसी रफ्तार में होगा, इसी पेस में होगा। ये दो दिन मैं कवर कर दूंगा मंथ ऑफ मार्च में, not at not an issue, ठीक है, right. So what what we are talking about, हम बात कर रहे हैं मंथन के बारे में। क्या है Manthan? Your pathway to all India rank 1 to 1000, कहते रहना है अपने आप से हमेशा हरदम, ठीक है। फिर आप देख रहे हैं आपकी ये जो टीम है बच्चों, ये मंथन की टीम है जो आपको आपके ड्रीम मेडिकल कॉलेज तक पहुँचाएंगी, ठीक है। और आ, अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए बच्चों, और सब्सक्राइब करने के बाद में hit the bell icon also so that सारे नोटिफिकेशंस टाइमली आप तक पहुंच जाए। एक और बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है, बच्चे पूछते हैं कि sir why there is a need to join Telegram channel. Social media platforms जितने ज़्यादा हमारे फ़ोन में होते हैं उतने ज़्यादा डिस्ट्रैक्शंस होते हैं, ठीक है। So guys, Unacademy NEET official जो है ये टेलीग्राम चैनल आप ज्वाइन कर लीजिए, ठीक है।
And if you are distracting with the different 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 notifications, तो, आ, आप सारे नोटिफिकेशंस बंद कर दीजिए। बस जैसे ही लेक्चर खत्म हो जाए उसके बाद नोट्स यहाँ पर अपलोड हो, अपलोड हो जाएंगे। तो आपको पता है कि लेक्चर कब खत्म हुआ है, आपको पता है कब नोट्स मुझे यहाँ मिल जाएंगे, तो यहाँ से आप डाउनलोड कर सकते हैं, ठीक है। चलिए, लिंक इसका डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। तो आज हम न्यूटन्स लॉज ऑफ मोशन के पार्ट वन में जो डीपीपी मैंने आपको दी थी उसका डिस्कशन करेंगे। कुछ 2022 क्वेश्चंस हैं, right. So let's have a look. Yes, this is the very first question. A particle is in a straight line motion, सीधा सीधा जाएगा with uniform velocity, यानी कि v constant हो गया, यानी कि v क्या हो गया दोस्तों, constant हो गया। A force is not required, force नहीं चाहिए, but क्यों? ठीक है, to increase the speed, to decrease the speed, to keep the same speed, to change the direction. देखो सीधी सी बात है, अगर आपको स्पीड इंक्रीज करना है या स्पीड डिक्रीज करना है, आपको एक्सेलरेशन की ज़रूरत पड़ेगी, ठीक है। तो to keep the same speed, ये जो है यहाँ पर आपको कोई फोर्स नहीं चाहिए। To keep the same speed you do not require any force बच्चों। ऑल्दो मैं एक बात अगर प्रैक्टिकलिटी में बात करूँ, ये हमने यहाँ पर यूनिफॉर्म वेलोसिटी बोल दिया, but if we talk about in practicality, right, तो there must be say no net force यहाँ पर होना चाहिए, a net force is not required, ऐसा बोलना चाहिए था, ठीक है। बिकॉज अगर आप प्रैक्टिकल सिचुएशन में बात करोगे तो कोई भी गाड़ी या ऑब्जेक्ट किसी भी रोड पर अगर चल रहा है, so there is a force which is known as friction, जो अभी हमने पढ़ना शुरू किया नहीं है, हम संडे को पढ़ेंगे, ठीक है। सो जो फ्रिक्शन होता है, अगर मान लीजिए कोई व्हीकल है, राइट, इस तरफ अगर v velocity v is equals to constant से अगर मूव करना चाहता है तो फ्रिक्शन यहाँ पर पीछे की तरफ लगेगा, तो जितना फ्रिक्शन पीछे की तरफ लगता है उतना ही आपको एक्सटर्नल फोर्स आगे की तरफ लगाना पड़ेगा, सो that ये दोनों बैलेंस करके बोलेंगे कि एफ नेट यहाँ पर जीरो है और ये v कांस्टेंट रह पाएगा। ये प्रैक्टिकलिटी है। So this question must be more correct, like a net force is not required, क्योंकि सिंगली अगर ये बोल रहा है कि force is not required, force तो चाहिए पड़ेगा, अदरवाइज थोड़ी देर बाद जाकर ये बंद पड़ जाएगा, ये स्टॉप कर जाएगा, यूनिफॉर्म वेलोसिटी से मूव नहीं कर पाएगा, ठीक है। तो थोड़ा सा मतलब, अ, प्रैक्टिकल आइडियोलॉजी के साथ भी आप मूव ऑन करें, आप सोचिए ज़रा कि हाँ यार ऐसे नहीं वैसे, वैसे नहीं वैसे, तो क्या होता है, ये आपको एक एक्स्ट्रा एस ज़रूर देगा बच्चों, राइट। चलिए coming to the next question. Yes, so second question is essential characteristics of equilibrium is, okay, किसके बारे में बात करें, इक्विलिब्रियम। देखो पहले थोड़ा सा ये समझो, अगर हमारे पास एक बॉक्स है, ठीक है, और इस बॉक्स को किसी बंदे ने इस तरफ खींचा सपोज से 10 न्यूटन से, ठीक है, और किसी बंदे ने सेम बॉक्स को इस तरफ खींच दिया 10 न्यूटन से। हम करते हैं ना स्कूल में टग ऑफ वॉर, या फिर हम लोगों ने देखा होगा कि हमारा एक दोस्त है जो इधर जाना चाहता है, एक दोस्त है जो इधर जाना चाहता है, और हम फिर क्या करते हैं, इसके हाथ पकड़ लेते हैं कि नहीं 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 कहीं नहीं जाना है आपको, यहीं रहना है, ठीक है।
सो लाइक दैट। तो अगर ये 10 न्यूटन राइट साइड है, ये 10 न्यूटन अगर आपका लेफ्ट साइड है, और अगर मैं आपसे कहूँ तो आप यहाँ पर बोलेंगे सर नेट फोर्स तो ज़ीरो है, क्योंकि जितना राइट में है उतना लेफ्ट में है, सो सिस्टम पर कोई नेट फोर्स लग ही नहीं रहा है। और अगर सिस्टम पर कोई नेट फोर्स लग ही नहीं रहा है तो सिस्टम का एक्सेलरेशन भी ज़ीरो हो गया। तो what you can say about this, आप यहाँ पर बोलेंगे कि ये सिस्टम इक्विलिब्रियम में आपको तब दिख रहा है जब यहाँ पर नेट फोर्स ज़ीरो है या फिर आपका एक्सेलरेशन ज़ीरो है। So momentum equals zero, acceleration equals zero, ठीक है, kinetic energy equals zero, velocity equals zero. तो हम यहाँ पर बोलेंगे सर एक्सेलरेशन इक्वल्स ज़ीरो, ठीक है, right everybody, because force equal to zero is the condition for the equilibrium. Net force over the body is zero, that is the condition for the equilibrium. अगर फोर्स जीरो है तो वो किस बात को बताता है, वो एक्सेलरेशन के जीरो होने को बताता है, ठीक है, बाकी चीज़ों को स्पेसिफाई नहीं करता। बहुत सिंपल क्वेश्चन था, बहुत स्टैंडर्ड था, राइट। चलिए question number 3, Newton second law of motion connects. Newton second law of motion हम लोगों ने पढ़ा था, F external is equals to rate of change of momentum dp divided by dt, है ना, F external is equals to dp divided by dt, rate of change of momentum. So यहाँ पर अगर हम देखें सर तो rate of change of momentum and external force, yes option C, ये तो डायरेक्ट मतलब सीधा सीधा हमने पढ़ रखा है तो हमको पता है कि वैसे कनेक्ट होता है, राइट। और अगर हम देखें, अ, मेडिकल की एग्जामिनेशन तो इससे बहुत सारे स्ट्रेट फॉरवर्ड सीधे सीधे क्वेश्चंस आ जाते हैं बच्चों, ठीक है। There are Newton's laws of motion namely 1, 2 and 3 we can derive. अब देखो कौन से लॉ से किसे डिराइव किया जा सकता है, तो हमारे पास एक, अ, लॉ है, right, F is equals to M A, this is what we have, Newton second law of motion, right, this is Newton's second law of motion, ये हमारे पास सेकेंड लॉ है, ठीक है, ध्यान से सुनिएगा। अब अगर आप इस सेकेंड लॉ की बात करेंगे, let us suppose that we are doing one thing, अगर मैं यहाँ पर बोल दूं कि a is equals to 0 है, this a is equals to 0 tells us two things, this a is equals to 0 tells us two things, क्या क्या, एक तो या तो पार्टिकल रेस्ट पे होगा, ठीक है, या तो पार्टिकल किस पे होगा, रेस्ट पे होगा, ठीक है, या फिर पार्टिकल आपका मोशन में होगा, पार्टिकल इज इन मोशन, ठीक है, लेकिन किस तरह का मोशन, तो motion with v is equals to constant, यानी कि यूनिफॉर्म वेलोसिटी वाला, ठीक है। देयर आर टू थिंग्स, अगर आपके बॉडी का एक्सेलरेशन जीरो हुआ तो या तो पार्टिकल रेस्ट पे होगा या पार्टिकल मोशन में होगा, लेकिन उसमें v कांस्टेंट होगा, राइट। सो अगर आपने a जीरो किया तो f भी जीरो हो जाता है, दैट मीन्स अगर पार्टिकल रेस्ट पे है तो उसको मूव करवाने के लिए फोर्स चाहिए पड़ेगा, या फिर अगर पार्टिकल मोशन में है तो उसको रोकने के लिए आपको फोर्स चाहिए पड़ेगा, ठीक है। तो सेकेंड लॉ से आपने ये क्या डिराइव कर लिया, फर्स्ट लॉ डिराइव कर लिया। सेकेंड लॉ से आपने क्या डिराइव कर लिया, ये फर्स्ट लॉ डिराइव कर लिया। तो यहाँ पर सेकेंड लॉ जो है बच्चों, सेकेंड लॉ जो है F is equals to M A वाला, तो इस सेकेंड लॉ से हम डिराइव कर सकते हैं first law and third law, right. So third and first law from the second law, option B यहाँ पर क्या होगा, करेक्ट होगा। जिस तरह से मैंने आपको अभी फर्स्ट लॉ एक्सप्लेन किया, वैसे ही हम यहाँ पर थर्ड लॉ को भी क्या कर सकते हैं, प्रूव कर सकते हैं। बट, uh, डोंट, uh, मतलब ज़रूरत नहीं है उसकी अभी यहाँ पर। तो बस ये ध्यान रखिएगा कि हाँ, Newton second law of motion से हम थर्ड को भी डिराइव कर सकते हैं, हम फर्स्ट को भी डिराइव कर सकते हैं। गुड, चलिए अब ये क्वेश्चन तो हमने खैर क्लास में भी किया हुआ था, तो आप बड़ी आसानी से कर जाएंगे कि two blocks of two K G and one K G are in contact with each other, ठीक है। तो हमने यहाँ पर ये तो, अ, क्लास में किया हुआ था, राइट। तो क्लास में हमने करके क्वेश्चन सॉल्व किया था, आंसर आया था ऑप्शन डी, राइट, ठीक है। सो ऑलरेडी डन। हाँ यार, मतलब सारा सेटअप लगाया होटल में बैठकर और फिर रिकॉर्ड कर रहा हूँ, <laughs> ठीक है। बट एनीवेज मज़ा काफ़ी आ रहा है। आप लोगों को थोड़ा सा इंटरफेस में लगेगा कि सर बोर्ड पर खड़े होकर क्यों नहीं पढ़ा रहे हैं, रिकॉर्डेड सेशंस क्यों आ रहे हैं। तो टिल संडे ये सिचुएशन रहेगी बच्चों। मंडे ऑनवर्ड्स हमारा, अ, मंथन का सीरीज़ वैसे उसी पेस में वापस आ जाएगा, ठीक है, एक मार्च से। अभी ये जो, अ, सिचुएशंस हुई हैं, राइट, ठीक है, इसमें अ, मुझे कहीं जाना भी था। मंडे ट्यूसडे वेनसडे में three days out of town था और, अ, फिर, अ, वेनसडे को ही मैं बेंगलुरु के लिए निकल गया। तो अभी I am in transit, ठीक है, तो मैं ट्रैवल ही कर रहा हूँ और, अ, उसी के साथ साथ जो है I am trying my level best कि यार आपके सेशंस भी अफेक्ट ना हो, ठीक है, जितना हो सके मैं अपने लेवल पर चीज़ें करता रहूँ, राइट। ये वाला क्वेश्चन है, body of mass 2 K G moving on a horizontal surface with initial velocity 4 metre per second comes to rest after 2 second. If one wants to keep this body moving with the same surface, ठीक है, with same velocity 4 meter per second, the force required is this is also we have done in the class बच्चों, राइट। जो हमने, अ, NLM का पार्ट 1 किया था उसी में मैंने ये करवाया था, राइट। देखो ब्यूटीफुल फिगर भी एक्सप्लेन किया हुआ है यहाँ पर कि ये क्या चाहता है। तो बेसिकली, अ, जितना यहाँ पर रिटार्डिंग फोर्स होगा बच्चों, एफ रिटार्डिंग है ना, कॉन्सेप्ट यही था, जितना एफ रिटार्डिंग होगा उतना ही आपको यहाँ पर एफ एक्सटर्नल देना पड़ेगा राइट साइड। एफ रिटार्डिंग कैसे कैलकुलेट करोगे आप, तो आप रिटार्डेशन कैलकुलेट कर लीजिए, मल्टीप्लाई बाय मास करेंगे, आपको एफ रिटार्डिंग पता चल जाएगा and you will get this answer, ठीक है। चलिए okay, coming to the next question, question number 8 बच्चों क्या कहना चाहता है। A block of metal weighing 2 kg is resting on a frictionless plane. It is struck by a jet releasing water at a rate of 1 kg per second. Okay. And at a speed of 5 meter per second बच्चों, ठीक है. The initial acceleration of the block will be. Now let's have a look. अब ये सवाल कहना क्या चाहता है, पहले इसको समझो। अगर एक फ्रिक्शनलेस सरफेस है, देखो सवाल को समझना, बढ़िया प्यारा सा सवाल है।
यहाँ पर एक ब्लॉक है कुछ ऐसा सा, ठीक है। अब हुआ यूँ कि कोई वाटर जेट है, कोई वाटर जेट है जो इसको क्या कर रहा है बच्चों, स्ट्राइक कर रहा है, ठीक है। अब आपको पता ही है वाटर जेट हम ब्लू कलर का बनाते हैं, ठीक है, हमेशा, ठीक है। तो ये वाटर जेट हो गया आपका, ठीक है। अब ये वाटर जेट क्या कर रहा है, ये वाटर जेट यहाँ पर इसको दे रहा है, ठीक है, धक्का ऐसे, राइट, समझ रहे हो। ये वाटर जेट इसको क्या कर रहा है, धक्का दे रहा है। अब अगर ये वाटर जेट इसको धक्का दे रहा है तो एक चीज़ आप ये मान के चलेंगे कि सर ये वाटर जेट क्या करेगा, इमीडिएटली, ठीक है, इमीडिएटली क्या करेगा, स्टॉप हो जाएगा, ठीक है। अगर आप ये देखें तो यहाँ पर टकराया, यहाँ पर टकराया और टकराने के, देखो भाई ऐसा तो है नहीं कि टकराने के बाद में वापस आएगा, ठीक है, पानी टकरा कर वापस तो आ नहीं रहा है, टकरा रहा है परपेंडिकुलरली और फिर वो एक तरह से वहीं पर स्प्लैश हो जाएगा। टकराने के बाद में क्या करेगा, स्प्लैश हो जाएगा। आप ये समझिए कि this situation is similar to, this situation is similar to कि एक आपके पास ऐसा कोई बॉक्स है, ठीक है, आपके पास ऐसा कोई बॉक्स है, यहाँ से कोई बॉल है, ये गई, इसके पास टकराई और टकराने के बाद में ये बॉक्स आ गया मोशन में, ठीक है, ये बॉक्स आ गया मोशन में और ये बॉल यहीं के यहीं गिर गई, ठीक है, रेस्ट पे। ऐसा हुआ। तो यानी कि इनिशियल मोमेंटम तो आपके पास है कुछ भी एम यू, लेकिन फाइनल मोमेंटम जो है आपके बॉल का वो हो गया ज़ीरो, ठीक है। तो जो चेंज इन मोमेंटम आपको मिल रहा है बच्चों वो आपको यहाँ पर केवल एम यू मिलेगा, ठीक है ना भाई। अगर आप चेंज इन मोमेंटम की बात करोगे तो क्या लिखोगे, P final minus P initial, तो वो क्या आएगा, वो आएगा केवल और केवल एम यू के बराबर, क्योंकि फाइनल तो वैसे ही आपका ज़ीरो हो गया ना। तो जितना चेंज इन मोमेंटम होगा, राइट, उतना ही यहाँ पर क्या होगा, फोर्स जो है जनरेट होगा, right. Rate of change of momentum is nothing but force, और अगर फोर्स है तो हम एक्सेलरेशन कैलकुलेट कर सकते हैं। हमको यहाँ पर कितना फोर्स एग्जर्ट होगा इस ब्लॉक के ऊपर वो तो बताया ही हुआ है। इस ब्लॉक का मास जो है वो फाइव के जी है। तो अब चलते हैं आगे और देखते हैं इसको कैसे हम डील करते हैं बच्चों, राइट। सो <clears throat> अगर मैं यहाँ पर बात करूँ बच्चों rate of change of linear momentum की, dp divided by dt, ठीक है, तो rate of change of momentum यानी कि ये होता है आपका वेलोसिटी तो कांस्टेंट है, मास यहाँ पर पर यूनिट टाइम आपको दिया हुआ है तो मास इंटू में वेलोसिटी, ठीक है, ये होता है बच्चों। और अगर आप इसकी बात कर रहे हैं rate of change of linear momentum की पर यूनिट टाइम, तो वो हो जाएगा एम यू के बराबर। एम आपको पर, पर second that much of K G दिया हुआ है और वी आपको दिया हुआ है five, so this will be five K G, ठीक है, फाइव के जी मीटर पर सेकेंड पर सेकेंड, ठीक है, ये आएगा आपका रेट ऑफ चेंज ऑफ यहाँ पर लीनियर मोमेंटम, ठीक है। तो जैसे ही आपने rate of change of linear momentum calculate कर लिया, यही तो आपका फोर्स है, यही तो आपका क्या हो गया बच्चों, एक्सटर्नल फोर्स है, जो कि इसके बराबर होगा। So five newton will be the force then.
ठीक है, rate of change of linear momentum is nothing but is equals to F external. और अगर आपको एफ एक्सटर्नल पता चल गया तो एक्सेलरेशन तो क्या हो जाएगा सर, फोर्स कितना ब्लॉक के ऊपर लगा डिवाइडेड बाय उसका मास, फोर्स है 5, मास है उसका 2, तो आंसर आ गया 2.5 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर। ठीक है, तो 2.5 metre per second square will be the correct answer. तो एक अच्छा सवाल था, हो सकता है आप में से कईयों ने इसको 5 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर कैलकुलेट कर लिया हो। ठीक है, तो, अ, गड़बड़ियाँ हो जाती हैं, इस तरह की गलतियाँ अक्सर हो जाती हैं, तो please be careful about this things. ठीक है, ध्यान रखिए कि किस तरह से, अ, चीज़ें जो हैं हो रही हैं, राइट। चलिए <clears throat> वेरी सिंपल क्वेश्चन अगेन। ठीक है, तो राइट, ये मेरे ख्याल से हमने किया हुआ है, बट ठीक है, एनीवेज देख लेते हैं। Three blocks are connected shown in the figure, horizontal frictionless table if M one is equals to one K G, ये वन के जी का है भैया, ठीक है, M two is equals to eight K G, this is of eight K G and this is of twenty seven K G, very good. ठीक है, टी थ्री का वैल्यू थर्टी सिक्स आपको दिया हुआ है, thirty six newton. T two will be, okay, this T two we need, है ना। तो मैंने आपको क्या सिखाया था इस तरह के क्वेश्चंस में, इस तरह के क्वेश्चंस में हम एक चीज़ करते हैं और वो है यहाँ पर क्या करना बच्चों, वो है यहाँ पर इस तरह से आप चलते चले, इसको मान लीजिए सिस्टम। जैसे ही आप इसको सिस्टम मानते हैं, the moment you consider this as system, तो यहाँ आपको कॉमन एक्सेलरेशन मिलेगा और वो हो जाएगा आपका F net divided by mass total. ठीक है, तो A is equal to F net कितना होगा, 36 डिवाइडेड बाय मास टोटल की अगर आप बात करेंगे तो sir this is 9 plus 27, ये हो गया सर आपका, आ, कितना 36। ठीक है, so that is coming out to be 1 newton, uh, sorry 1 metre per second square, 1 metre acceleration है ना, न्यूटन में बोल दिया था, मुझे माफ़ करिएगा। अब <clears throat> ये पूरा का पूरा सिस्टम जो है सेम एक्सेलरेशन से एक्सेलरेट करा, that is 1 metre per second square. तो अगर आप इस पोर्शन का, अगर आप इस पोर्शन का क्या करेंगे, फ्री बॉडी डायग्राम बनाएंगे। अगर आप इस पोर्शन का क्या करेंगे बच्चों, फ्री बॉडी डायग्राम बनाएंगे। ठीक है, तो ये डायग्राम आपको यहाँ ऐसा नजर आएगा। यहाँ पर है 36, यहाँ पर है आपका टेंशन टी टू और ये acceleration A is equal to 1 metre per second square से पीछे आगे की तरफ जा रहा है, सॉरी not पीछे, आगे की तरफ जा रहा है। ठीक है, इसका जो मास है वो कितना दिया है आपको, 27 दिया हुआ है, ये बात ध्यान रखिएगा। टी टू पूछा है। अब देखो अगर ये 1 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर से राइट साइड जा रहा है तो डोमिनेट कौन करेगा, डोमिनेट करेगा 36। ठीक है, तो यहाँ पर डोमिनेट कर रहा है आपका 36 और ये है इस तरफ आपका टी टू। तो equation will be like this, 36 minus T two is equals to हो जाएगा मास 27 इंटू एक्सेलरेशन 1। तो यहाँ पर सॉल्व करने पर आंसर आ जाएगा 9। ठीक है, तो 36 माइनस 27 that would be 9। ठीक है, नौ तिया सत्ताईस सौ नौ चौक छत्तीस को जैसे ही बनता है तो you can have the answer, right. अच्छा चलिए, ये वाला सवाल हमने ऑलरेडी किया हुआ है, ठीक है, क्लास में। So I am just answering this कि यार ये इसका आंसर ऑप्शन बी होगा, ठीक है। तो मैं यहाँ पर सॉल्व नहीं कर रहा हूँ, आपको पता है सारी चीज़ें एक्सप्लेन क्लास में मैं कर चुका था ऑलरेडी, ठीक है। चलिए, दिस इज़ इंटरेस्टिंग क्वेश्चन, इसमें ज़रा देखते हैं। A ball weighing ten gram, a ball weighing ten gram hits hard surface with velocity uh, vertically with a speed of 5 meter per second and rebounds with the same speed बच्चों। Very good, very good. Change in momentum का क्वेश्चन है। देखो यहाँ पर से कोई एक बॉल है, नीचे आ रहा है, नीचे आ रहा है और यहाँ पर टकराता है, ठीक है, with certain velocity and that is given to you 5 meter per second. और उसके बाद जो है, उसके बाद यहाँ से ये वापस ऊपर जा रहा है विद सेम स्पीड, यानी कि same 5 meter per second, right, understood. Same 5 meter per second से वापस ऊपर की तरफ जा रहा है। अब दो चीज़ें यहाँ पर बड़ी इंपॉर्टेंट है जिन्हें आपको ध्यान रख के समझना है। <clears throat> चेंज इन मोमेंटम, अगर आप चेंज इन मोमेंटम की बात करो तो ध्यान से देखो, पहली बार ये जो भी मास था, है ना, ये जो भी मास था, ये जो भी वेलोसिटी you था, वो डाउनवर्ड था। पहले एम यू मोमेंटम डाउनवर्ड था, ठीक है, और अब एम यू मोमेंटम क्या हो गया, अपवर्ड हो गया। तो मैं दो चीज़ें लिखूंगा। अगर मैं यहाँ पर लिख रहा हूँ initial momentum M U negative, तो फाइनल मोमेंटम मैंने एम यू को लिखा plus positive. Why this is so? क्योंकि आपको पता है कि सर अगर कोई भी हमारे पास वेक्टर होता है, ठीक है, तो डाउनवर्ड वेक्टर को हम नेगेटिव लेते हैं और अपवर्ड वेक्टर को हम पॉजिटिव लेते हैं, ठीक है। इतनी बात हमारी क्लियर हो गई। अब यहाँ के बाद अगर आप बात करेंगे और आगे बढ़ के देखते हैं तो you can have one thing and that is what, change in momentum की जब आप बात करेंगे तो चेंज इन मोमेंटम आपका होगा P final minus P initial. P final की अगर आप बात करेंगे तो वो होगा आपका plus M U minus minus आप इनिशियल की बात करेंगे तो माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, दैट वुड बी आपका टू एम यू। कितना हो जाएगा बच्चों, टू एम यू। अब एक चीज़ और ध्यान देने वाली है, ठीक है, ये आ गया आपके पास change in momentum. Time of contact for which ball is in contact with the surface बच्चों, तो यानी कि चेंज इन मोमेंटम के लिए कितना टाइम लगा है ना, time of contact, time of contact with the surface का मतलब होता है कि कितना समय है ये, this is the time in which this change in momentum takes place बच्चों, राइट। तो अगर आप यहाँ पर एफ एक्सटर्नल की बात करेंगे तो that will be del P divided by del T, और यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो डेल पी आपके पास था टू एम यू डिवाइडेड बाय आप लिख देंगे डेल्टा टी। अब वैल्यूज पुटअप कर देते हैं, सॉल्व करते हैं, फोर्स चाहिए ना क्योंकि हमको, तो two as it is, mass यहाँ पर टेन ग्राम है, टेन ग्राम है डिवाइडेड बाय हम थाउजेंड कर देंगे, ठीक है, क्योंकि केजी में कन्वर्ट करना रहेगा। यू हमारे पास फाइव है और टाइम हमारे पास कितना हो जाएगा जीरो पॉइंट जीरो वन। ओके, तो ये क्लियर हो गया कि सर ये दोनों चीज़ें इसको ख़त्म कर देंगे, ठीक है, आपस में देखो कंप्लीट ख़त्म हो रहा है ना।
हाँ, 0.01 ही बनेगा, 0.01 ही बनेगा, खत्म हो गया। तो यहाँ पर करेक्ट आंसर कितना आ रहा है सर, 10 newton. 10 newton is the force exerted, है ना, average force exerted by the surface on the ball, and the same force is exerted by the ball on the surface as well. Newton's third law of motion, action reaction का पेयर बच्चों, राइट, एक्शन रिएक्शन का पेयर यहाँ पर बनता है। तो जितना फोर्स सर्फ बॉल सरफेस पे लगाएगी उतना ही सरफेस जो है वो बॉल के ऊपर लगाएगा, right. So that is the answer. कितना आ रहा है आपके पास, 10 newton. I hope, uh, this explanation help you. और आगे बढ़ते हैं यहाँ से अगले क्वेश्चन की तरफ, that is question number 12, और ये भी हमने क्लास में कर लिया था, ठीक है। So this is already we have done in the class. ये भी टू के जी का था, ये भी टू के जी का था, ये भी टू के जी का था। सो क्वेश्चन आया था, इसका आंसर 13.33। सो यहाँ पर 13 is the correct answer, ठीक है। चलिए बहुत अच्छे, this is also we have done in the classroom बच्चे, ठीक है। कुछ कुछ क्वेश्चन यहाँ पर रिपीट आ रहे हैं जो हम ऑलरेडी क्लास में कर चुके हैं, डीपीपी में भी सेम थे, तो ठीक है, हम इनको बस जस्ट मार्क करके आगे बढ़ते हैं, ठीक है, हमने ऑलरेडी देख रखा है। Yes, this is the new kind of question, इसको ज़रा हम थोड़ा सा ट्राई करते हैं। Two persons are holding a rope of negligible weight tightly at its end so that its horizon, uh, it is in horizontal position, right? ठीक है, कुछ ये सिचुएशन है, कुछ ये सिनेरियो है, ध्यान से देखिएगा, ठीक है। दो लोग हैं, दो लोग हैं, someone is pulling like this and someone is pulling like this, ठीक है, यही बोला उसने, है ना। ओके, अब 15 kg weight is attached to the rope at the mid point which now no longer remains horizontal. The minimum tension required to completely strengthen the top is. See, अब क्या हुआ, अब हुआ ये कि you have, uh, put some weight over there in the middle, ठीक है, जैसे आपने मिडिल में कुछ वेट रखा, so this will be like this, यहाँ से ये इस तरह से कनेक्ट होगा, ठीक है, और यहाँ से ये इस तरह से कनेक्ट होगा। एवरीवन प्लीज अब लोग एक मिनट यार, थोड़े से ढंग का डायग्राम बन जा भैया। यस, ठीक है, so this is the diagram. बहुत टफ होता है यार ये सब, ठीक है, मतलब होटल में बैठ कर और <laughs> बट एनीवेज, एनीवेज आज भी मतलब मैं ये लेक्चर शायद नहीं लेने वाला था, बट, uh, फिर मैंने सोचा कि नहीं, uh, मुझे लेना ही पड़ेगा, अगर मैंने नहीं लिया तो फिर पता नहीं और तुम लोग क्या-क्या सोचोगे। तो इसमें टेंशन डेवलप होगा बच्चों, यहाँ पर टी और सेम रस्सी है, सेम रोप है, तो मैंने आपको क्या सिखाया था, whenever there is a uniform rope, और अगर एक ही तरह का रोप होगा तो टेंशन यहाँ पर सिमिलर डेवलप होगा।
है ना। अब एक चीज़ छोटी सी हम ये देख लेते हैं कि सर अगर ये वाला एंगल मान लीजिए थीटा है और ये वाला एंगल भी मान लीजिए थीटा है, तो आपको क्या समझ में आया? तो आपको ये समझ में आया कि सर ये वाला एंगल भी थीटा होगा, ये वाला एंगल भी थीटा होगा। तो ये आपको क्लियर समझ में आ रहा है कि चीज़ें क्या-क्या हो रही हैं, ठीक है। सो अब पूछा है कि the minimum tension required to completely strengthen the top is, okay. अब यहाँ पर देखिए ज़रा एक बहुत छोटी सी बात है, हम यहाँ पर क्या करते हैं, फोर्सेस को बैलेंस करते हैं, ठीक है, फोर्सेस को बैलेंस करते हैं। तो अगर आप यहाँ पर देखेंगे तो भाई T cos theta, T cos theta horizontal forces तो बैलेंस हो रहे हैं। अगर मैं टी के कंपोनेंट्स ब्रेक करने की कोशिश करता हूँ तो ये वाला कंपोनेंट बनेगा टी कॉस थीटा, ठीक है, शायद आपको ये विजिबल नहीं हुआ, ये विजिबल हो, ये वाला तो बनेगा टी कॉस थीटा, ये वाला भी बनेगा सर टी कॉस थीटा, लेकिन ऊपर की तरफ आपको मिलेंगे दोनों के दोनों, ऊपर की तरफ आपको मिलेंगे क्या वाले कंपोनेंट बच्चे, तो यहाँ पर two T sine theta, in the upward direction there is two T sine theta, ठीक है। तो अब एक चीज़ यहाँ पर ध्यान से सुनिएगा, अगर ऊपर की तरफ आपको मिल रहा है टू टी साइन थीटा, ठीक है, और ये आपके पास कितना है बच्चों, फिफ्टीन जी, फिफ्टीन जी यानी कि सेल्फ वेट है, मास इनटू में एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी। तो अगर हमें टी कैलकुलेट करना है, है ना, टी कैलकुलेट करना है तो वो कितना हो जाएगा sir, fifteen G divided by we must say कि सर ये हो जाएगा आपका टू टी साइन थीटा, है ना, ये क्या हो जाएगा बच्चों आपका two T sine theta. Now what you want, we want this T to be minimum बच्चों, ठीक है, इस टी को हम क्या चाहते हैं, मिनिमाइज करना चाहते हैं। एवरीवन, इस टी को हम क्या करना चाहते हैं बच्चों, मिनिमाइज करना चाहते हैं। और अगर हम इस टी को मिनिमाइज करना चाहते थे, साइन थीटा को हमें मैक्सिमाइज करना पड़ेगा, इस साइन थीटा को हमें क्या करना पड़ेगा बच्चों, मैक्सिमाइज करना पड़ेगा। और अगर हमें इसे मैक्सिमाइज करना है, ठीक है, तो साइन थीटा का मैक्सिमम वैल्यू क्या हो सकता है, हम्म, राइट, हाँ, तो अगर देखो यहाँ पर अगर आप देख रहे हो, ठीक है, अब ध्यान से सुनना, तो अगर हम टी को मिनिमम करना चाहते हैं तो एक बच्चे के दिमाग में सवाल आता है कि हाँ अगर हम टी को मिनिमम करना चाहते हैं तो साइन थीटा को मैक्सिमम करना पड़ेगा, और साइन थीटा जो मैक्सिमम होता है वो होता है वन, ठीक है, लेकिन वो वन होता कहाँ पर है, थोड़ा सा ये भी देखो इस डायग्राम में, अगर आप साइन थीटा को वन करोगे वो वन कहाँ पर होगा, वो वन होगा जब ये थीटा बढ़ते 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 ऐसा हो जाए तो ये रोप हॉरिजॉन्टल कहाँ रह पाएगा। कंडीशन ये है, राइट, कंडीशन क्या है, to, uh, completely strengthen the rope. Again आप इसको वापस टाइट करना चाहते हैं हॉरिजॉन्टल पोजीशन में, यानी, यानी कि you want to achieve theta is equals to zero बच्चों, tension required so that theta can be zero.
तो अगर आप वापस से इसको ज़ीरो करना चाहते हैं, यानी कि your target is what, your target is कि भाई ये अब यहाँ पर आ जाए, ये एंगल कुछ ऐसा हो जाए, फिर थोड़ी देर बाद आपका ये एंगल कुछ ऐसा हो जाए, फिर उसके बाद ये आपका एंगल कुछ ऐसा हो जाए, फिर उसके बाद आपका ये एंगल कुछ ऐसा हो जाए। So this is the situation जिसमें आपका थीटा कम होते जा रहा है। अब कम होते होते आपको कहाँ पर लेके जाना है बच्चों, तो ये आप गलत सोचते हैं। अगर आप ऐसा कर देंगे तो आंसर फिफ्टीन बाई टू आ जाएगा, that is not the correct answer, ठीक है। तो यहाँ पर आपको चाहिए थीटा टेंड्स टू ज़ीरो, और अगर थीटा टेंड्स टू ज़ीरो करेगा बच्चों तो sine theta already tends to zero हो जाएगा। थीटा के ज़ीरो होने पर sine theta will also be zero, और अगर साइन थीटा ज़ीरो हुआ, साइन थीटा अगर ज़ीरो हुआ तो tension in the rope will be infinitely large. बच्चों इस टी का वैल्यू देखो इनफाइनाइटली लार्ज लगेगा, चाहे आप साइन थीटा देखो चाहे आप कॉस थीटा देखो, दोनों ही कंडीशन में answer will remain the same बच्चों, ठीक है। मतलब अगर आपने थीटा हॉरिजॉन्टल से ना लेके वर्टिकल से कंसिडर किया होता तब भी आंसर इनफाइनाइटली लार्ज ही आता। तो यहाँ पर एक कन्फ्यूजन आ जाता है बच्चे के दिमाग में। कई सारे बच्चों ने मुझसे पूछा था क्लास में कि सर ये जो मिनिमम टेंशन है इसके लिए साइन थीटा मैक्सिमम होना चाहिए, और साइन थीटा मैक्सिमम होने के लिए जो है थीटा, साइन थीटा की वैल्यू वन हो जाए। तो मैंने कहा आप एक बात सोचिए ज़रा, थीटा 90 डिग्री चाहिएगा उसके लिए, और अगर इस थीटा को आप 90 डिग्री करोगे तो ये रस्सी तो ऐसे वर्टिकल हो जाएगी, ये रस्सी तो ऐसे वर्टिकल हो जाएगी, और इस रस्सी का वर्टिकल होना एक ही सम, एक ही केस में संभव है जब इस तरफ का व्यक्ति क्या करे, रस्सी को छोड़ दे। भाई ऐसे अगर आपने पकड़ के रखा इधर का कोई बंदा छोड़ दे तो ये रस्सी ऐसे वर्टिकल हो सकती है, लेकिन आपको तो ऐसे खींच के उसको स्ट्रेंथन करना है, यानी कि वापस आप उसे हॉरिजॉन्टल करना चाहते हैं। So that is the condition, ठीक है, right. So I hope this explanation help you, और इस क्वेश्चन ने आपके काफ़ी सारे कॉन्सेप्ट्स क्लियर किए होंगे। Okay, moving forward to question number 15, a force time graph for the motion of a body shown in the figure, change in linear momentum between 0 to 8 second is, ये रहा 0, ये रहा 8 सेकेंड। ये तो मैंने खैर आप लोगों को all the graphs of kinematics में भी पढ़ाया था। एक चीज़ अगर आप देखें बच्चों तो सिमेट्रिसिटी मेंटेन हो रही है, ठीक है। देखो यहाँ पर ये 2 है और यहाँ पर ये 6 है, तो यानी कि ये जो गैप है बच्चों ये वाला, दिस गैप इज 4, ठीक है। अच्छा यहाँ 6 है, यहाँ 8 है, तो this gap is 2, this gap is 2, और यहाँ पर 2 और ये 0 है तो दिस गैप इज ऑल्सो 2, ठीक है। अच्छा जो इसका मैक्सिमम हाइट है दैट इज 2, और इसका भी जो मैक्सिमम हाइट है दैट इज ऑल्सो 2। तो यानी कि जितना एरिया ये वाला पोर्शन का होगा, ठीक है, फोर्स वर्सेस टाइम ग्राफ में अगर हम देखें sir, F external is equals to हमारे पास क्या है, D P divided by D T we have. So अगर हम लिखेंगे इसको D P is equals to that would be F external into में क्या हो जाएगा आपका डी टी। सो ये जो पोर्शन है ये बताता है आपको चेंज इन मोमेंटम। ये क्या बताता है, change in momentum. Delta P is equals to integral of F external dot D T, और ये बताता है चेंज इन मोमेंटम। और अगर आप चेंज इन मोमेंटम को ऑब्जर्व कर रहे हैं तो ये वाला एरिया जितना पॉजिटिव है उतने ही ये दोनों एरियाज क्या हैं आपके नेगेटिव हैं। तो करेक्ट आंसर विल बी यहाँ पर आ जाएगा zero, change in momentum कुछ हुआ ही नहीं, area under the curve zero आ गया, राइट, ठीक है। So that is the simple question, but हाँ ऐसे ही तो सवाल मेडिकल में आते हैं, conceptual but yet simple, right. अगला सवाल है, two bodies of mass 4 kg and 5 kg are acted upon by the same force. If the acceleration of the lighter body is 2 metre per second square then the acceleration of the heavier body is. देखो यार, सेम फोर्स बोल दिया है, सेम फोर्स का मतलब ये है कि अगर लाइटर बॉडी 4 केजी है और अगर उसके पास एक्सेलरेशन है कितना बच्चों, 2 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर, तो फोर्स का वैल्यू सीधा आ गया मास इनटू एक्सेलरेशन करके, that is 4 multiply by 2 करके, and that coming out to be 8 newton. अच्छा, तो यानी कि अगर 5 केजी का अगर बॉडी है और उसके ऊपर 8 न्यूटन का अगर फोर्स लगेगा तो जनाब यहाँ पर उसका जो एक्सेलरेशन है वो हो जाएगा 8 डिवाइडेड बाय 5, और 8 डिवाइडेड बाय 5 यानी कि how much it is, five one ज़ा फाइव और बचेगा हमारे पास 3, तो ये हो जाएगा one point six, one point six metre per second square, ठीक है। अब इस क्वेश्चन को थोड़ा सा क्या करते हैं, हमको सॉल्व नहीं करना था, ठीक है। Let us suppose that we are in the examination hall, अगर मैं इतना भी करूँगा, ये भी करूँगा, ये भी करूँगा, तो इट टेक्स ऑलमोस्ट मतलब, uh, 10 to 15 minute, 20 minutes, uh, sorry, 10 to 15 seconds, 20 seconds और सो। बट, uh, एग्जामिनेशन हॉल में हम बैठ कर इस क्वेश्चन को मतलब डायरेक्ट सॉल्व करना चाहते हैं ना। अब क्वेश्चन को पढ़ते पढ़ते दिमाग में आ जाएगा, two masses we have, one is 4 KG and one is 5 KG, एक हल्का एक भारी है, और हल्के वाले का एक्सेलरेशन है 2 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर और दोनों के ऊपर सेम फोर्स लग रहा है, ठीक है। तो जो भारी वाला है उसका एक्सेलरेशन डेफिनेटली हल्के के एक्सेलरेशन से कम होगा, है ना भाई, जिसका मास ज़्यादा उसका एक्सेलरेशन कम, क्योंकि फोर्स सेम हो गया। तो बच्चों यहाँ पर कोई भी ऑप्शन जो है दो मीटर से दो मीटर पर सेकंड स्क्वायर से कम नहीं है एक्सेप्ट दिस डी। तो बिना सॉल्व करे भी आप लोग डायरेक्ट आंसर कर सकते थे अगर एग्जामिनेशन हॉल में इस तरह की सिचुएशन बने तो। टाइम सेव करना सीखना, that will save your confidence बच्चों, right. Okay, when a horse pulls a wagon, the force that causes the horse to move forward in this is the force. देखो क्या होता है, जब भी हम भी सरफेस पे चलते हैं या कोई घोड़ा या any particular animal is walking on the surface, तो हम अपने पाँव से क्या करते हैं, अर्थ के ऊपर एक फोर्स लगाते हैं, ठीक है, in the backward direction. And earth क्या करती है, सेम एक्शन का रिएक्शन हमारे ऊपर लगाती है in the forward direction, and because of that हम मूव कर पाते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर, अ, जो होगा, right, the ground exert on him, यानी कि the ground exert on the horse बच्चों, right, that is the force with which horse is moving in the forward direction. इसीलिए तो हम बर्फ पे चल नहीं पाते हैं, इसीलिए तो अगर हम, अ, चलने की कोशिश करते हैं आइस वगैरह पे तो हम स्लिप कर जाते हैं। दैट इज़ द रीज़न, क्योंकि हमें जितना, अ, एक्शन हम देना चाहते हैं उसका प्रॉपर रिएक्शन हमें मिल नहीं पा रहा है, क्योंकि इनफ फ्रिक्शन अवेलेबल नहीं होता, ठीक है। चलिए।
Coming to the next question, and that is a man is uh, at rest in the middle of the pond on perfectly smooth ice. He can get himself to the shore by making uh, use of Newton's first law, second law, third law, uh, law of gravitation. Of course, यहाँ पर न्यूटन्स थर्ड लॉ होगा बच्चों। कैसे? आप लोगों ने कई बार एग्जाम्पल देखा होगा, वो जब हम गन से गोली चलाते हैं ना, तो when we shoot something from our gun और आर मिस, मतलब कुछ भी इस तरह का अगर, तो रिकॉइल करते हैं हम लोग। तो अगर uh, आप आइस सरफेस पे खड़े हैं, इफ यू थ्रो समथिंग और इफ यू लाइक कुछ भी अगर आप करेंगे तो वो एक्शन बनेगा और उस एक्शन का रिएक्शन बनेगा, तो आप रिकॉइल करेंगे। सो बाय डूइंग सो आप रिकॉइल करते जाएंगे, रिकॉइल करते जाएंगे and you will be on the shore, right. ठीक है, तो एक बहुत ही मतलब वाहियात लैंग्वेज का सवाल भी इसी पर बेस बना हुआ था, ठीक है, मैं आपको बता देता हूँ बस, ठीक है, कि एक पर्सन जो है वो कहीं लैक में फंस जाता है बीच में, ठीक है, जो पूरा आइस सरफेस वाला है, ठीक है, and he has nothing in his hand, ठीक है, कुछ भी नहीं है उसके पास। How he come outside of that surface, ठीक है, वो शोर पर कैसे आएगा, वो उस बर्फीली लैक से बाहर कैसे निकलेगा? तो उसका आंसर था by spitting. Yes, you heard me correct, by spitting. ठीक है, अब सुनने में बिल्कुल अजीब सा लगता है, but yes if we spit ना, तो हम जिस सरफेस पे खड़े हैं वो सरफेस स्मूथ है, तो हम रिकॉइल करके पीछे जाएंगे, ठीक है। तो बट ठीक है <laughs> लोग पता नहीं क्या क्या सोच लेते हैं यार। हाँ, ये एक अच्छा सवाल है। 10 rupees coin are put on the top of each other on a table. Each coin has a mass of m kg, ठीक है। Then the force on the seventh coin counted from the bottom due to all the coins on it is, right. देखो, एक coin रखो, ऐसा दूसरा, ऐसा तीसरा, चौथा, पांचवा, छठा, सातवां, आठवां, नौवां, and this is the tenth one, right. So these are the number of coins that we have kept बच्चों, ठीक है। 1 2 3 4 5 6 7 8 9 and 10. Now one more thing you need to understand, आपको बोला है कि बॉटम से काउंट करने के बाद में जो सेवेंथ वाला कॉइन होगा, how much force that particular coin is experiencing. तो आप ये देखो, किसी भी किसी भी ब्लॉक के ऊपर ब्लॉक, ब्लॉक के ऊपर ब्लॉक, ब्लॉक के ऊपर ब्लॉक आप रखते जाइए, है ना। सो, इस ब्लॉक के ऊपर, सेवेंथ वाले ब्लॉक के ऊपर इन तीनों कॉइन का सेल्फ वेट आ रहा होगा, ठीक है। तो यानी कि यहाँ पर जो करेक्ट आंसर है बच्चों वो हो जाएगा थ्री एम जी। कितने मासेस हैं ऊपर उसके? तीन हैं। सो जो फोर्स एक्सपीरियंस होगा, force experience by the seventh coin because of all the three coins on the top of it will be three M G, ठीक है। तो ये आपका यहाँ पर एक सिंपल सा जो है uh, सवाल हो जाता है, ठीक है। And uh, this is again right है, pulleys and string are shown in the figure, smooth end of negligible mass for the system to remain in equilibrium. Okay, great. System remain in equilibrium. Equilibrium में रहने का मतलब है net force experience by bodies should be zero, मतलब इसका भी नेट फोर्स जीरो होगा, इसका भी नेट फोर्स जीरो होगा और इसका भी नेट फोर्स जीरो होगा। The angle theta should be. अब एक चीज़ समझो, <clears throat> अगर इक्विलिब्रियम में है तो इसका मास एम जी नीचे की तरफ है, तो इसमें ऊपर की तरफ जो टेंशन टी होगा वो एम जी हो जाएगा, ठीक है। इसका भी मास क्या है बच्चों, यहाँ पर नीचे एम जी है, और ऊपर की तरफ इसमें जो टेंशन मान लीजिए कुछ अगर इसमें टी वन है, ठीक है, इज इक्वल्स टू से आप इसको टी बोल दीजिए, इसमें आप बोलोगे टी टू, तो टी टू का वैल्यू भी एम जी। हाँ एक बार समझ लीजिए, ये हो सकता था कि अलग-अलग मासेस हो, अगर ये अलग-अलग मासेस होते तो इक्विलिब्रियम में रहता ही नहीं, अगर ये अलग-अलग मासेस होते तो इक्विलिब्रियम में रहता ही नहीं। न्यूटन्स लॉज ऑफ मोशन का जो फर्स्ट आपको लेक्चर लिया था उसमें दो एप्पल वाला एग्जाम्पल मैंने लेकर बताया था बच्चों की जो पुली है, अगर आप में से किसी ने अभी लेक्चर नहीं देखा है तो you must go and watch that lecture, ठीक है, कि दो एप्पल्स अगर पुली के राइट साइड से ऐसे लटके हुए हैं तो वो दोनों एप्पल इक्विलिब्रियम सिचुएशन में है, और जैसे ही मैंने वहाँ पर अपनी कार की की को हैंग किया था एक एप्पल के साथ तो वो सिस्टम एक्सेलरेट करने लगा था, ठीक है। तो यहाँ पर भी अगर आप देखोगे तो टेंशन टी होगा, यहाँ पर भी अगर आप देखोगे तो टेंशन टी होगा, ठीक है। अब बात ये हो रही है कि सर ये वाला टी कॉस थीटा और ये वाला टी कॉस थीटा, देखो इधर ऊपर की तरफ टू टी कॉस थीटा दिख रहा है आपको, है ना, और नीचे की तरफ क्या हो जाएगा, नीचे की तरफ हो जाएगा रूट टू एम जी। तो वी मस्ट से कि सर जो यहाँ पर टू टी कॉस थीटा है, टू टी कॉस थीटा है is equals to root two M G, क्योंकि भाई इस वाले पर भी तो नेट फोर्स जीरो होना चाहिए ना, पूरा का पूरा सिस्टम इक्विलिब्रियम में है। इधर की रस्सी का टी कॉस थीटा, इधर की रस्सी का भी टी कॉस थीटा, ठीक है। तो तुम क्या बोलोगे सर, टी इंटू में ये हो जाएगा आपका टू इंटू में एम जी की, टी की जगह एम जी हो जाएगा, ये हो गया आपका cos of theta is equal to this is root two and this is M G, M G से एम जी कट किया, so cos of theta comes out to be root two divided by two, आपने रूट टू से मल्टीप्लाई किया, रूट टू से डिवाइड किया, so that coming out to be cos of theta is equals to one by root two, और cos of theta one by root two यानी कि थीटा का value comes out to be forty five degree बचे, कितना आ जाता है forty five degree. So that is the best answer, ठीक है, मतलब सिंपल था यार, सिंपल था। Coming to the next question, an object with mass 10 kg moves at a constant velocity of 10 meter per second, a const constant force then acts for 4 second on the object and gives it a speed of 10 meter per second in the opposite direction. ये बहुत मज़ेदार सवाल है, ये बहुत मज़ेदार सवाल है। The acceleration produced is <clears throat> C. अब यहाँ पर काइनेमेटिक्स से भी कर सकते हैं आप इसको, और आप इसको वैसे भी कर सकते हैं, ठीक है, क्योंकि काइनेमेटिक्स में भी हो ही जाना है ये, ठीक है। तो हम दोनों से सॉल्व करते हैं, ठीक है, काइनेमेटिक्स और NLM दोनों के कॉन्सेप्ट लगाते हैं। तो पहले मैं इस सवाल को करता हूँ काइनेमेटिक्स के साथ। तो आप लोग बोलेंगे कि सर काइनेमेटिक्स, या एक काम करते हैं, चलो NLM की क्लास चल रही तो पहले NLM से करते थे, फिर मैं काइनेमेटिक्स से करता हूँ, ठीक है। तो हम लगाते पहले NLM। क्या चाहिए आपको? एक्सेलरेशन। एक्सेलरेशन क्या होता है? Force divided by mass. Force कैसे निकालोगे? फोर्स निकालोगे rate of change of momentum, ठीक है, rate of change of momentum.
अगर कोई ऑब्जेक्ट, कोई बॉडी पहले से 10 मीटर पर सेकेंड से अगर ऐसे जा रहा था और 4 सेकेंड बाद अगर वो 10 मीटर पर सेकेंड से, सॉरी 2 मीटर पर सेकेंड से ऑपोजिट डायरेक्शन में हो, तो मैं इसका चेंज इन मोमेंटम बहुत इजीली निकाल सकता हूँ। दैट वुड बी, ये हो जाएगा सर आपका कितना, तो मान लेते हैं कि हम यहाँ पर थोड़ा सा डायरेक्शन वाइज बात करें तो लेफ्ट हैंड वाले मोमेंटम को हम नेगेटिव लेंगे, राइट हैंड वाले मोमेंटम को हम पॉजिटिव लेंगे। तो मास आपको दिया हुआ है टेन के जी, तो टेन इंटू में टू ये हो गया आपका माइनस का, और प्लस हो जाएगा सर आपका यहाँ पर कितना, प्लस नहीं माइनस, सॉरी, क्योंकि चेंज इन मोमेंटम है ना, तो फाइनल माइनस इनिशियल, तो ये हो जाएगा सर आपका टेन इंटू में, एंड दिस इज ऑल्सो कितना होगा, है ना, तो ये भी आपका टेन है, तो ये आ रहा है सर ट्वेंटी एंड दिस इज हंड्रेड, तो वन ट्वेंटी। चेंज इन मोमेंटम कितना आ गया बच्चों, वन ट्वेंटी आ गया। अब अगर चेंज इन मोमेंटम वन ट्वेंटी आया, ठीक है, तो वन ट्वेंटी डिवाइडेड बाय आपने किया फोर, ठीक है, और, अ, ये टेन मीटर पर सेकेंड है और ये फोर सेकेंड है, this is ten K G, this should be one K G then, right, या तो कुछ तो गड़बड़ हो रहा है। An object with mass 10 kg moves at a constant velocity of 4 meter per second. A constant force then act for, uh, 4 seconds on the object and gives it a speed of 2 meter per second in the opposite direction. The acceleration produced is okay. तो यहाँ पर हमारे पास एक बार इनिशियल मोमेंटम तो ये है, कुछ तो मैंने गड़बड़ियाँ करी हैं, लेट्स हैव अ लुक। देखो ऐसे करते हैं अपन इसको कि अगर इनिशियली हमारे पास कोई ऑब्जेक्ट है विच इज़ मूविंग विथ, है ना, उस ऑब्जेक्ट का मास भी हमको दिया हुआ है टेन के जी and that object has certain velocity से ten metre per second. Okay, now if we are considering this then very simple है ना, यहाँ पर जो है आपको समझ में आ रहा है कि सर इनिशियल मोमेंटम जो है पी इनिशियल वो हो जाएगा टेन इंटू में टेन यानी कि हंड्रेड के जी मीटर पर सेकेंड इज दी यहाँ पर इनिशियल मोमेंटम। थोड़ी देर बाद ये ऑब्जेक्ट जो है, थोड़ी देर बाद यानी कि चार सेकेंड बाद ये ऑब्जेक्ट जो है same object is moving with two metre per second in the opposite direction. तो here P final should be minus ten into में टू यानी कि that will be minus twenty K G metre per second. अब चेंज इन मोमेंटम की जब हम बात करते हैं तो P final minus P initial होता है यार, आ तो वही रहा है, तो P final is minus twenty and P initial is यहाँ पर माइनस और अंदर वो प्लस का हंड्रेड होगा तो माइनस प्लस माइनस ही होना है, तो माइनस का one twenty K G metre per second is the change in momentum. Change in momentum per unit time अगर आप करते हैं so that would be your force, ठीक है। अच्छा हाँ हाँ वो फोर्स आ रहा था, सही तो कर रहे थे यार, वो फोर्स आ रहा था। तो एफ इज इक्वल टू क्या हो जाएगा, वन ट्वेंटी डिवाइडेड बाय आपने टाइम किया, ठीक है, that is your force and force is कितना थर्टी।
अब आया फोर्स 30, लेकिन एक चीज़ देखो ज़रा, ये माइनस वन ट्वेंटी था, यानी कि, अ, फाइनल, अ, मोमेंटम की डायरेक्शन में आपका फोर्स आ रहा है, तो माइनस थर्टी और माइनस थर्टी अगर है तो एक्सेलरेशन हो जाएगा बच्चों आपका F divided by M, F है आपका 30, एम है आपका 10, तो ये आ गया आपका minus three, minus three metre per second, option B. Kinematics से एक बार करके देखते हैं इसको, ठीक है। काइनेमेटिक्स से भी इस बार एक बार करके देखते हैं कि भाई, आ, यू इनिशियल जो है वो है आपका 10 मीटर पर सेकेंड, ठीक है, और जो v है बच्चों v final that is minus two metre per second, है ना। वेक्टर नोटेशन में अगर हम लिख कर चलें तो आई मस्ट से कि यार v final is equals to v initial plus अगर ए टी हम वेक्टर नोटेशन में इसको ऐसे लगाएँ तो v फाइनल का वैल्यू ध्यान से सुनिएगा, v फाइनल का वैल्यू कितना दिया हुआ है हमें, v फाइनल का वैल्यू है minus two is equals to ये हो जाएगा प्लस का 10, ये हो जाएगा सर प्लस का आपका ए, ठीक है, और ये हो जाएगा सर आपका, अ, टाइम इज 4 सेकेंड, ठीक है। सो ये आ रहा है देखो इस तरफ माइनस का 12 डिवाइडेड बाय हो जाएगा 4 is equals to A, answer आ गया 3 metre per second square, that is negative, ठीक है। तो yes we got the same answer. तो हमने काइनेमेटिक्स भी लगा ली और हमने यहाँ पर लगा लिया Newton's laws of motion as well. तो दोनों में से किसी से भी आप सॉल्व कर सकते थे क्योंकि उसने एक्सेलरेशन पूछा है। सो, uh, जब हमें एक्सेलरेशन के बारे में बोला गया है तो ज़रूरी नहीं है कि हम फोर्स के बारे में बात करें, ठीक है। तो this is the simple question, right. And the last question, uh, आज के इस DPP Discussion का बच्चों, आई होप, uh, सारे क्वेश्चंस कंप्लीट हो गए हैं। So lift of mass 100 KG starts moving from the rest in the upward direction. Figure shows the variation of speed with the of the lift. T1, T2 and T3 stand for the tension in the rope from 0 to 2 seconds, 2 to 6 and 6 to 7 seconds respectively. Right. अब एक चीज़ ज़रा ध्यान से समझिएगा, यहाँ पर कुछ कुछ चीज़ें आपको अपने आप क्लियर हो जाएंगी और ये सवाल आप वैसे ही, आ, क्लिक कर लेंगे, ठीक है। वेलोसिटी वर्सेस टाइम ग्राफ है। वेलोसिटी वर्सेस टाइम ग्राफ में अगर आप v बाई टी करते हो तो आपको मिलता है एक्सेलरेशन, और ये बेसिकली है स्लोप। अगर हम देखें तो ये बेसिकली क्या हो जाता है, स्लोप हो जाता है। तो अगर हम यहाँ पर देखें, ध्यान से सुनिएगा एवरीवन, तो और, और ये लिफ्ट का क्वेश्चन है, ये किसका क्वेश्चन है बच्चों, ये लिफ्ट का क्वेश्चन है। और इसके लिए आप थोड़ा सा जो है प्रॉपर तरीके से चीज़ें आप करके समझे तो आपको यहाँ पर थोड़ा सा आइडिया लगेगा, ठीक है। तो हम एक काम करते हैं, हम यहाँ पर थोड़ा सा एक एक्स्ट्रा पेज जो है ऐड कर लेते हैं और फिर हम समझने की करते हैं कोशिश, ठीक है। यस, वेरी गुड। तो अभी आपको ये कहा गया है, है ना, अभी आपको यहाँ पर अगर ध्यान से देखो तो दिस सिचुएशन, इस पूरे डायग्राम के सिचुएशन में, ठीक है, तो आप चाहें तो एक काम करते हैं ना, ठीक है।
Just give me one minute. हाँ, अरे आया ही नहीं है तो चलो छोड़ो, धोखा दे दिया। <laughs> ठीक है, तो बच्चों आ, आपके पास ये इन्फॉर्मेशन है कि सर हाँ हमें ये समझ में आ रहा है कि यहाँ पर जो डायग्राम दिया हुआ है वो किस तरह का है। ठीक है, वेलोसिटी मैक्सिमम यहाँ पर फोर है और ये टाइम यहाँ पर टू है। तो मैं एक एक्सेलरेशन जो यहाँ पर आपको दिख रहा है एक्सेलरेशन ए वन बोलूँगा, this is from zero to two seconds, तो that would be four divided by two, that is आपका टू मीटर पर सेकेंड स्क्वायर। ठीक है, एक एक्सेलरेशन ये बनता है। टू टू सिक्स में अगर मैं एक्सेलरेशन ए टू की बात करूंगा, this is between two to six, तो यहाँ पर आप बोलेंगे सर ये ज़ीरो होगा बिकॉज वेलोसिटी कांस्टेंट है। अगर वेलोसिटी कांस्टेंट है टू टू सिक्स सेकेंड्स में तो एक्सेलरेशन विल बी ज़ीरो। फिर अगर आप ए थ्री की बात करोगे बच्चों, किसकी बात करोगे आप, ए थ्री की बात करोगे तो ए थ्री यहाँ पर हो जाएगा, देखो फाइनल वैल्यू ये है ज़ीरो और इनिशियल वैल्यू है यहाँ पर आपकी फोर, तो बेसिकली ये आ जाएगा माइनस फोर डिवाइडेड बाय, आप यहाँ पर बोलेंगे स्लोप और स्लोप हो जाएगा one, that is minus four metre per second square, यानी कि ये एक्सेलरेशन है लेकिन ये रिटार्डेशन है और यहाँ पर ये ज़ीरो है। अब क्वेश्चन ये है लिफ्ट का और उसका मास है हंड्रेड के जी। अब ध्यान से सुनिएगा, तीन चीज़ें हैं, पहले में एक्सेलरेट हो रहा है, दूसरा में यूनिफॉर्म वेलोसिटी से मूव कर रहा है, तीसरे में वो रिटार्ड कर रहा है। अगर मैं आपको थोड़ा सा लिफ्ट का आइडिया दूं बच्चों तो आपको पता होगा कि सर इस तरह की लिफ्ट होती है, इस तरह की लिफ्ट होती है एवरीवन, और इस तरह की लिफ्ट में यहाँ पर होता है ये ऊपर की तरफ टेंशन, जो धागा इसको रस्सी बांध के रखती है, यहाँ पर इसका नीचे की तरफ होता है सेल्फ वेट एम जी। अब दो चीज़ें हैं, देखो पहला सिचुएशन अगर आप बनाओगे तो ये ऊपर की तरफ एक्सेलरेट कर रहा है विद एक्सेलरेशन ए वन, कौन डोमिनेट करेगा, डोमिनेट करेगा यहाँ पर टेंशन टी। तो आप इसके लिए इक्वेशन लिखोगे sir T is equals to T minus M G is equals to mass into में एक्सेलरेशन ए वन। ठीक है, तो पहला जो टेंशन टी वन आएगा फर्स्ट सिनेरियो में वो ये आएगा कि sir tension T one is equals to mass आपका हंड्रेड के जी, एक्सेलरेशन आपका टू है और प्लस ये हो गया sir ten, so that coming out to be, G का वैल्यू टेन रखोगे ना, और एक्सेलरेशन हमने टू कैलकुलेट किया था, एक्सेलरेशन हमने ए वन जब ऊपर जाते वक्त है तब हमारे पास उसका वैल्यू टू था बच्चों, so that is coming out to be कितना, ten plus two twelve, twelve multiply by hundred, so that is coming out to be twelve hundred newton बच्चों, कितना आ गया ट्वेल्व हंड्रेड न्यूटन। सेकेंड सिनेरियो में, सेकेंड सिनेरियो में जो आपकी लिफ्ट है, जो आपकी लिफ्ट है वो कांस्टेंट वेलोसिटी से मूव करे, नीचे एम जी, ऊपर की तरफ टेंशन टी टू और यहाँ पर ए टू का वैल्यू ज़ीरो है, यानी कि v is equals to constant आपको डायग्राम में भी दिखाया हुआ है। ठीक है, अगर v is equals to constant है, अगर v is equals to constant है तो एक चीज़ और आप ध्यान रखेंगे कि सर इस कंडीशन में टी टू का वैल्यू एम जी के बराबर होगा, एम का वैल्यू वैसे हंड्रेड है और ये हो गया आपका टेन, तो ये तो कितना आ गया सर हमारे पास थाउजेंड न्यूटन आ गया। वेरी गुड, कितना आ गया बच्चों, थाउजेंड न्यूटन आ गया।
तीसरा जो केस यहाँ पर आपको दिखाई दे रहा है सर वो ये है कि ये जो लिफ्ट है, ये जो लिफ्ट है ये आपकी mg है, जा ऊपर रही है लेकिन रिटार्ड हो रही है, ठीक है। डायरेक्शन ऑफ मोशन अपवर्ड ही है लेकिन है रिटार्डेशन का। तो आप यहाँ पर चाहो तो ऐसा बोल सकते हो कि सर ये जो ए है ये यहाँ पर आपका ए थ्री है, अपवर्ड मैंने डायरेक्शन भले बना दी लेकिन आंसर वैल्यू अगर मैं उसकी नेगेटिव रखूँगा तो आप अपने आप समझ जाएंगे। टी थ्री माइनस क्या होगा सर आपका एम जी होगा और इस तरफ हो जाएगा सर आपका एम इंटू में minus A three. Why I am writing minus? क्योंकि ये रिटार्डेशन है, ठीक है। अलॉन्ग विद द कन्वेंशन रखना होता है ना, रख दिया हमने, ऊपर वाले फोर्सेस पॉजिटिव, नीचे वाले फोर्सेस नेगेटिव, और यहाँ पर जो हमें ऊपर नीचे पता नहीं है उसको मैंने माइनस कर दिया जो उसकी वैल्यू एग्जैक्टली है, राइट। सो टी थ्री का वैल्यू यहाँ पर हमें कैलकुलेट करना है, तो T three is equal to हो जाएगा माइनस हंड्रेड इंटू में ये हो जाएगा सर आपका फोर, है ना, माइनस मैंने बाहर कर लिया, और प्लस हो जाएगा सर आपका हंड्रेड इंटू में कितना, तो आप बोलेंगे सर यहाँ पर ten. So this T three coming out to be six hundred newton. कितना आ गया बच्चों, सिक्स हंड्रेड न्यूटन, राइट। अब देखो तीन चीज़ें हैं हमारे पास, टी वन, टी टू और टी थ्री, ये वैल्यूज़ हमारे पास आ गई बच्चों, ठीक है। व्हाट वी हैव, हमारे पास वैल्यूज़ हैं, ठीक है, हमारे पास वैल्यूज़ हैं। क्या क्या वैल्यूज़ हैं हमारे पास है, टी वन का वैल्यू है बारह सौ, ठीक है, टी वन का वैल्यू है बारह सौ न्यूटन। हमारे पास टी टू का वैल्यू है कितना, एक हज़ार न्यूटन, ठीक है, और हमारे पास टी थ्री का वैल्यू जो है वो आ गया है छः सौ न्यूटन। तो एक छोटी सी चीज़ जो है यहाँ पर आपको ध्यान रखनी है, और वो क्या, तो ये कि अगर आपको रेशियो निकालना है तो आप बोलोगे sir T one is to T two is to T three, तो बड़ा सिंपल सा एस्पेक्ट आएगा सर, वो आ जाएगा बारह सौ, ठीक है, इस टू हज़ार इस टू आ जाएगा सर छः सौ, ठीक है। पहले तो सबको सौ से निपटा दो, तो आ जाएगा बारह is to ten is to six, ठीक है। फिर आप किससे जाएगा, तो ये जाएगा टू से, तो six is to five is to three, six is to five is to three will be the correct answer, six is to five is to three will be the correct answer, यानी कि ऑप्शन सेकंड। अब देखो ये इतना सॉल्व किया, तीन स्टैंडर्ड मैंने बनाए डायग्राम, तीन स्टैंडर्ड मैंने बनाए डायग्राम, और तीन स्टैंडर्ड डायग्राम के बाद हम इस कंक्लूजन पर पहुंचे। लेकिन अब अगर हमें इसको करना था डायरेक्ट बच्चों, अब हमें क्या करना था, इसको डायरेक्ट करना था, ठीक है। अब डायरेक्ट करना था, सीधी सी बात है, इनिशियली ज़ीरो से टू सेकेंड तक एक्सेलरेट कर रहा है, है ना, और सामने दिख रहा है कि यहाँ पर इसका स्लोप जो है वो कम है, ठीक है। सुनना, इसका स्लोप क्या है बच्चों, कम है, और एक्सेलरेट भी कर रहा है। Well and well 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 good concept है, ठीक है। चलो दूसरी बात, यहाँ पर फिर क्या हो रहा है बच्चों, यहाँ ये तो समझ में आएगा। अच्छा, इसमें इस कंडीशन में जो टेंशन टी वन है वो डेफिनेटली आपको समझ में आएगा कि sir tension T one should be सबसे ज़्यादा होना ही होना है, ठीक है। टेंशन टी वन शुड बी सबसे ज़्यादा।
फिर आप बोलोगे टेंशन टू टी उसके बाद होना चाहिए क्योंकि वो यूनिफॉर्म वेलोसिटी से मूव कर रहा है, T is equal to M G हो जाएगा। तीसरे केस में सबसे कम इसलिए होगा क्योंकि यहाँ पर रिटार्डेशन हो रहा है। देखो ना वेलोसिटी क्या कर रही है, जीरो पर पहुंच रही है, चार से जीरो पर पहुंच रही है और स्लोप भी उसका क्या है बच्चों यहाँ पर ज़्यादा है, मतलब ये रैपिडली रिटार्ड कर रही है। तो आप बोल सकते थे कि सर टी थ्री का तो वैल्यू सबसे ही कम होना चाहिए। तो ग्राफ को देखकर, ग्राफ को देखकर मैं ये तीन बातें एनालाइज कर रहा हूँ कि टी वन सबसे बड़ा है, टी टू उसके बाद है, टी थ्री उसके भी बाद है। तो ये देखकर मुझे अंदाज़ा लग गया, ये देखकर मुझे अंदाज़ा लग गया कि यहाँ पर सबसे ज़्यादा टेंशन जो टी वन है उसके बाद टी टू और उसके बाद अगर टी थ्री है तो चारों ऑप्शन में से अगर यहाँ पर वैल्यूज़ में ये डिफरेंस आपको समझ में आ गया तो रेशियो में भी सेम डिफरेंस वैलिड होगा बच्चों, ठीक है। तो रेशियो भी टी वन का सबसे ज़्यादा होगा, फिर टी टू का और फिर टी थ्री का, तो करेक्ट आंसर आपको वैसे ही मिल जाएगा, ठीक है। आपको वो कहीं भटकने की ज़रूरत ही नहीं है, डायरेक्ट आंसर आ जाता है, ठीक है। चलिए, so this is all about today's class बच्चों। यहाँ पर था आपका पूरा DPP Discussion, ये सारे सारे आंसर्स हैं, इनमें से एक आध अगर कोई कनेक्शन हो तो आप देख लेना, ठीक है। सो टेलीग्राम चैनल फटाफट से ज्वाइन कर लेना, लिंक डिस्क्रिप्शन है बच्चों। एंड आपको पता है कि अनअकैडमी के जो प्लेटफॉर्म से बच्चों वहाँ पर ढेर सारे पेड कोर्सेज चल रहे हैं, apart from free classes, apart from everything. अगर आप इंडिया टॉप एजुकेटर्स के साथ कनेक्ट करके पढ़ना चाहते हो तो अर्ली राइज बैच यहाँ पर हमारा ऑलरेडी चल रहा है, जिसे आप ज्वाइन कर सकते हैं। यहाँ पर वन ईयर का और टू ईयर का प्रोग्राम आपके लिए सबसे फ़ायदेमंद रहेगा। अभी फेब्रुवरी के ये जो तीन चार दिन बचे हैं बच्चों, इसमें आप टेन परसेंट डिस्काउंट ऑफ ले सकते हैं। उसके बाद मार्च ऑनवर्ड ये फाइव परसेंट होने जा रहा है, यानी कि एक तरह से आपके लिए थोड़ा सा और ये कॉस्टली हो जाएगा। सो वन ईयर का, टू ईयर का प्रोग्राम आपके सामने बच्चों। यहाँ पर दो तरह के सब्सक्रिप्शन है, एक प्लस भी और एक आइकॉनिक भी है। तो you can go with the iconic subscription as well, जिसमें आपको थोड़ा सा जो है क्या रहता है, you have the high fee to pay, but yeah you will be facilitated with a personal coach बच्चों, and if you use my code I will be your mentor, right, ठीक है। सो आप unacademy NEET के ब्यूटीफुल से चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, hit the bell icon also, hashtag NEET Manthan के साथ सारे सोशल मीडिया अकाउंट्स पर शेयर कर दीजिए as maximum as possible. Okay guys, so thank you so much for watching uh, this beautiful session, and thank you so much for supporting us. And don't you worry people, I am with you. Uh, in fact whole Manthan team with you, and uh, uh, आपके मंथन के सेशंस ऐसे ही चलते रहेंगे। मंडे uh, से वापस स्ट्रीमलाइन हो जाएंगे बच्चों, ठीक है। uh, किसी इमरजेंसी के चलते आप कह सकते हैं कि मुझे जो है पहले भी ट्रैवल करना पड़ा दो तीन दिन, और बाद में अभी ऑफिस मीटिंग के चलते मुझे ट्रैवल करना पड़ रहा है। सो that is why आपको रिकॉर्डेड सेशंस मिल रहे हैं और आपको इस तरह से एडजस्टमेंट्स करने पड़ेंगे, right. So doesn't matter I am standing in front of the board या फिर मैं ऐसे आईपैड का यूज़ करके आपके लिए चीज़ें रिकॉर्ड कर रहा हूँ। आपके लिए इंपॉर्टेंट क्या है? इंपॉर्टेंट है आप तक कंटेंट का पहुँचना, आपके डाउट्स का क्लियर होना, आपके कॉन्सेप्ट्स का क्लियर होना। अगर वो हो रहा है, मैटर नहीं करता किस तरह से हो रहा है, ठीक है। आई बात समझ में? तो मैं हमेशा कहता हूँ यार बच्चों कि एक बात हमेशा ध्यान रखना, अगर कोई दुश्मन भी तुम्हें कुछ पढ़ा रहा है ना, दुश्मन मान लो कि जिससे तुम्हारी बिल्कुल नहीं बनती, बिल्कुल नहीं पड़ती, लेकिन वो भी अगर तुम्हें पढ़ा रहा है और उसकी पढ़ाने की शैली अगर तुम्हें समझ आ रही है तो पढ़ लो, तो पढ़ लो यार, क्योंकि तुम्हें तो पढ़ना है ना, पढ़ने से तुम्हारा फ़ायदा हो रहा है, क्या ही तुम्हारा मतलब इधर उधर करने में क्यों मतलब लगे रहते हो, ठीक है। चलिए ओके गाइस, तो होप यू अंडरस्टैंड। और गाइस वही है बात यार, ठीक है, कि इधर उधर मतलब चीज़ें ना करेंगे तो ज़्यादा बेहतर होगा, बिकॉज अल्टीमेटली जो भी पाँच दिन सात दिन दस दिन आप खर्च करेंगे डेफिनेटली आप रैंक नहीं ला पाएंगे, और जब आप रैंक नहीं ला पाएंगे तो फिर आप इन छः सात दिनों के बवाल को जब आप याद करेंगे तो आप अपने आप से नफ़रत करने लगेंगे। तो ये काम नहीं करना है, प्यार बांटना है, नफ़रत नहीं, ठीक है। चलिए so bye bye, take care, see ya, love you all, all the very best. इसी तरह से आगे बढ़ते रहिए, पढ़ते रहिए, मचाते रहिए। और एग्ज़ाम है कल आप लोगों का, काइनेमेटिक्स वन डी और टू डी आ रहा है, मैं रिवाइज़ कराने की कोशिश करूंगा अगर मैं अवेलेबल करा पाया आप लोगों की, क्योंकि मैं कल भी ट्रैवलिंग में हूँ, मैं परसों भी ट्रैवलिंग में हूँ। सो मैं मंडे से वापस जो है अपने घर पहुंचूंगा, स्टूडियो पहुंचूंगा, तो फिर हम वापस वैसे ही सारे सेशंस में आ जाएंगे। Till then bye bye, take care, love you all, all the very best. अपना ध्यान रखिएगा, इसी तरह से आगे बढ़ते रहिएगा, पढ़ते रहिएगा और हमेशा की तरह मचाते रहिएगा। Take care.